शाकाहार, जीव हत्या का उग्र पाप। अपने आहार अथवा मनोरंजन या मन बहलाव के लिए जीवों की हत्या करना घोर पाप है। करोड़ों दान पुण्य करने से भी यह पाप नहीं मिटाया जा सकता। जीव हत्या करने वालों को इसके लिए कड़ी सजा भुगतनी पड़ती है। प्रभु के बनाए हुए जीवों को मारकर प्रभु से मिलने की अभिलाषा रखना बिल्कुल हास्यास्पद है। जो लोग जीवों की हत्या करते हैं, वे कभी यह नहीं सोचते कि यदि कोई उनकी हत्या करे तो उन्हें कैसा लगेगा। किंतु कर्मों का यह अटल नियम है कि जो जिसे मारता है, उसके हाथों उसे मरना पड़ता है। रविदास जीव को मार कर कैसो मिलहि खुदाए, पीर पैगंबर औलिया को न कह ही समुझाए। रविदास जी कहते हैं कि जीव की हत्या करके कोई परमात्मा को कैसे पा सकता है? क्या महात्मा, पैगंबर या फकीर कोई भी यह बात समझाकर नहीं कहता? रविदास मूंढ काट करे, मूरख कहत हलाल, गला कटावहु आपना तो को होए हलाल। प्राणियों का सिर काटकर मूर्ख लोग उसे हलाल यानी धर्मानुकूल हिंसा कहते हैं। रविदास जी कहते हैं कि जरा अपना सिर काटकर देखो कि इस तरह सिर कटाने से तुम्हारा क्या हाल होता है। रविदास जो आपन हेत ही परकू मारन जाई, मालिक के दर जाए करे भोग है कड़ी सजाई। रविदास जी कहते हैं कि जो अपने स्वार्थ के लिए दूसरों को मारने जाता है, उसे ईश्वर के दरबार में जाने पर कड़ी सजा भुगतनी पड़ती है। प्राणी बध नहीं कीजिए है, जीव है ब्रह्म समान। रविदास पाप न छूटई, करोर गौन करे दान। जीवों की हत्या न करो, जीव ब्रह्म के समान है, अर्थात जीव में ब्रह्म का वास है। रविदास जी कहते हैं कि करोड़ों गौएँ दान करने पर भी जीव हत्या का पाप नहीं छूटता। रविदास जीव मत मार हैं, एक साहिब सब माहे सब माहे एकौ आत्मा, दूसर को नाहे। जीवों की हत्या मत करो, एक ही ईश्वर सब में निवास करता है, सब में एक ही आत्मा है। जिस जीव को मारा जाता है, उसकी आत्मा कोई दूसरी नहीं होती। मांसाहार और मद्यपान का निषेध। सत्य के जानकार संतों का कहना है कि मांस खाने वाले नरक के भागी होते हैं। पराये जीवों के मांस खाने वाले के हृदय में दया भाव नहीं रहता। उनका हृदय पाप के कीचड़ से भरा होता है। जीवित प्राणी को मुर्दा बनाकर उस मुर्दे को खाने से वे जीते जी मृतक के समान हो जाते हैं।
धर्म के नाम पर जीवों को मारना और उन्हें खाना अपने आप को तथा दूसरों को बड़ा भारी धोखा देना है। मांस खाने वाले कभी भी स्वर्ग नहीं जा सकते, भले ही वे दिन रात नमाज पढ़ते रहें या दान पुण्य करते रहें। उन्हें उन जीवों का हिसाब चुकाने के लिए जिनको उन्होंने मारा है, संसार में बार बार जन्म लेना पड़ेगा। मदिरा तथा मादक पदार्थों का सेवन भी संतों के अनुसार निषिद्ध है। संत केवल एक नाम की ही मदिरा पीने के लिए प्रेरित करते हैं, जिसका नशा एक बार चढ़ जाने के बाद फिर कभी नहीं उतरता। अपना है गीव कटाई हैं, जो मांस पर आया खाए। रविदास मांस जो खात हैं, ते नर नरक हैं जाए। रविदास जी कहते हैं कि जो लोग पराये जीवों का मांस खाते हैं, वे लोग एक प्रकार से अपना ही गला कटाते हैं, क्योंकि मांस खाने वाले को नरक में जाना पड़ता है। दया भाव हृदय नहीं, बखही पराया मांस, ते नर नरक में जाई हैं, सत्य बाखे रविदास। रविदास जी यह सत्य वचन कहते हैं कि जो पराये जीवों का मांस खाते हैं, उनके हृदय में दया भाव नहीं होता। ऐसे लोग निस्संदेह नरक में जाते हैं। दया धर्म जिनमें नहीं, हृदय पाप को कीच, रविदास तिन्ह ही जाने हो महापात की नीच। रविदास जी कहते हैं कि जिनका हृदय पाप के कीचड़ से भरा हो और जिनके हृदय में दया भाव नहीं है, उन्हें महापापी और नीच समझना चाहिए। रविदास जो पोषण हेत गौ बकरी नित खाए, पढ़े नमाजे रात दिन तबहू भिस्त न पाए। रविदास जी कहते हैं कि जो अपने शरीर के पोषण के लिए गाय, बकरी आदि का मांस खाते हैं, वे कभी भी स्वर्ग की प्राप्ति नहीं कर सकते, चाहे वे कितनी ही बार नमाज क्यों न पढ़ते रहें। रविदास जिभ्या स्वाद बस जो मांस मछरिया खाए, नाहक जीव मारन बदल आपन सीस कटाए। रविदास जी कहते हैं कि जो अपनी जीभ के स्वाद के लिए मांस मछली खाते हैं, वे व्यर्थ ही जीव हत्या करके अपना सिर कटवाते हैं। जीवत को मुर्दा करे हैं, अरु खाए हैं मुर्दार, मुर्दा सम सब होए हैं, कहे रविदास विचार। रविदास जी विचार पूर्वक कहते हैं कि जो लोग जीवित प्राणी को मृतक बनाकर उस मृतक को खाते हैं, वे मृतक के समान ही हो जाते हैं। सुरसरी सलल कृत बारुनी रे, संत जन करत नहीं पान। यदि शराब गंगाजल से भी बनाई गई हो, तब भी संत जन उसे नहीं पी सकते। रविदास मदुरा का पीजिए, जो चढ़े चढ़े उतराए। नाव महारस पीजिए, जो चढ़े नाही उतराए।
रविदास जी कहते हैं कि उस शराब को क्या पीना जिसका नशा चढ़कर उतर जाता है। पीना है तो नाम का महारस पीना चाहिए, जिसका नशा एक बार चढ़ने के बाद फिर कभी नहीं उतरता। गुरु साहब भी फरमाते हैं, नाम खुमारी नानका चढ़ी रहे दिन रात।